क्योंकि नवरात्री का व्रत है तो हम व्रत के आटे की रोटी बनाएंगे तो यह सरफ एक ही जने के लिए समान है मेरे पास आप जाधा बनाना चाहें तो जाधा बना सकते हैं अभी मैं आपको बताओं यहां पर मेरे पास कुटू का आटा है जो कि मैंने वन फोर्थ कप लिय है नमक भी स्वाधनुसार है और यहां पर जो आधी मूली है वह मैंने कदूकस कर लिए इसके अंदर थोड़ा सा देसीगी डालके हम पहले इसको मारेंगे सब कुछ मिक्स कर लेंगे अगर जरूत पड़ेगी तो पानी भी डालेंगे और फिर मारेंगे आदा चम्मा जिता और पानी डाल के मारेंगे और यह सब अच्छे से मिक्स कर लोटेते हैं तो देके कुछ मूली भी जो है वह पानी छोड़ती है और नमक भी मिक्स हो गया है तो अब पानी की जरूद पड़ी भी तो थोड़ी कम ही पड़ेगी पहाँ ज्यादा नहीं पड़ेगी थोड़ा बिल्कुल पानी डाल के हम इसको माले के जब यह जो कुटू सिंहाडे वगरा का अटा होता है यह आप नॉर्मल इसको नहीं बेल सकते क्योंकि यह तूटता जाता है तो आमतर पर हम क्या करते हैं हम इसको नीचे पॉलेशन रखे चटले पर और ऊपर पॉलेशन रखे तले आटा माल लेते हैं अच्छे से लगया कि 7 कि ही बुटेशन अतों सारे अटे मिलाने का है कि पर जाल जाता घरम होता है और तुटूपर जहां होता है विजा से प्रवब्लम्स पर सतक्तुता लिए मैं सबकुछ मीक्स करके बदाती यहां इसे कम और साहए इसे का लिए सब्साइब कर दूंद की मर्सिद tenía जाले हैं281 जाले बनाने के लिए 3 हुआज़ा बन केकियों वरकाटी से बनाने कंपने ses परके लिए आपको में एक बार पूड़ी और पकोड़ी भी बताऊंगे कुट्टू के थोड़ा सा भी हाड तो हम थोड़ा सा इसमें पानी भी डालेंगे और हलका सा ओल भी डालेंगे अब क्यूंकि इवरत का बन रहा है इसलिए अपना बड़ावला डपा होता है उसी से डालते हैं क्यूंकि इवरत में थोड़ा सा यह ख्याल रखने की ज़़ोत होती है कि आप वर्चेस चूद रखें दूसरे ओयल में हम लोग चम्मच मारते रहते हैं तो इसलिए उसको यूज नहीं करते हैं जब यह पराठी भी बनाएंगे तो भी हम कटोरी में फ्रेश ओयल लेके और फिर बनाएंगे यह से भी बना सकते हैं और फिर हम इससे प्राठिया बनाएं लिए यह बना कि देखा था यह कुंकि हमने हाडा अटा लिया था तो अच्छे से बन गया है तो हम ऐसे बनाएंगे इसको देखे मैंने इतनी पेड़ी ली है और यह भी मेरे पास जो सुखा आटा है वह सिंघाडे का है सिंघाडा साम अच्छे से धो के साप कर लिया था और सुखा लिया था तो यह देखे यह बिल रहा है वैसे साइडों से टूपता है यह आटा है यह इसा कि साइडों से टूपता है पर मैं इसको ऐसे बेल पा रही हूं तो मुझे पॉलेसे नोगरा किसी चीज की ज़रूवत नहीं है यह बन रहा है यह जो ग्यास पर चड़ा हुआ है अच्छे से बन रहा है आप चाहे तो बिल्कुल रोटी की तरह बना सकते हैं घी कुछ भी लगाने की जरूत नहीं है और चाहे तो हलका सा घी लगा सकते हैं क्योंकि हमें इसको सिरफ दई के साथ खाना है इसलिए में हलका सा गी भी लगाऊंगी और इसको मीडियम आच पर पकाया जाता है क्योंकि यह जुनी तो पकता नहीं है यह आटे की रोटी की तरह तेस आज पर नहीं पकता तो मैंने हलका सा मीडियम आच किया इसको अच्छा परोशें और इसको नहीं को परोशेंगे और आप चाहें तो जैसे कि मैंने आपको पेठे की सब्जी पहले बता रखी है आप उसके साथ भी परोश सकते हैं आलू का जिसे खाएंके शुल बनाते हैं जो हम अब भंडार्य वगरा में वैसा वाला बनां के बगार हल् whack है उसके साथ भी बगां सकते हैं तो पावा शूर्टो छाइए हुआ पावा से लिए को नाए होई नाए sub अब अगली भी बना दूंगी फिर हम इसको सर्फ करेंगे दही के साथ और दही में सेंदा नमक और काली मिर्च मिलाई है आप सेंदा नमक की जगा काला नमक भी यूज़ कर सकते हैं क्योंकि वरत के लिए है तो नॉमल नमक खालते हैं तो कोई प्राब्लम नहीं आप यूज़ कीजिए और दही के साथ वैसे बेस्ट लगता है क्योंकि जैसा कि मैंने का यह आठा गरम होता है तो दही से इसमें करेंगे तो थैंक यू सो मच बबाई